दोस्तों, बेशर्म होकर औरत से ले लो ये एक चीज़, हो जाओगे धनवान। आचार्य चाणक्य ने अपनी पुस्तक में chanakyaniti में जीवन उपयोगी अनेक बातों का जिक्र किया है। वहीं अगर उनकी बातों को अमल में लाया जाए तो व्यक्ति को भाग्यशाली होने से कोई नहीं रोक सकता। तो आइए जानते हैं सुख और ऐश्वर्य चाहने वाले व्यक्ति को अपनी औरत से क्या मांगने में कभी शर्म नहीं करनी चाहिए। पत्नी से प्यार मांगने में शर्म ना करें। एक पुरुष को रात को सोते समय अपनी पत्नी से प्यार मांगने में कभी भी शर्म ना करनी चाहिए, क्योंकि पत्नी कभी भी आपसे ये नहीं कहेगी कि आप उससे प्यार करें, और वह चाहती है कि आप उसको प्यार करें। इसलिए आपको कभी भी अपनी पत्नी से प्यार मांगने में या ज़बरदस्ती करने में शर्म नहीं करनी चाहिए। आपको ऐसा करने से आपकी पत्नी बहुत ज़्यादा प्रसन्न होगी, जिसकी वजह से आपका घर बस जाएगा, आपके घर में स्वर्ग सी रौनक आ जाएगी और खुशियाँ आपके घर में आएंगी, क्योंकि नारी जहाँ खुश होती है वहाँ धन वर्षा होती है। और ये बात सभी पुरुषों को गांठ बांध लेनी चाहिए। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि वीडियो आगे देखने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आचार्य चाणक्य ने कहा है कि कभी भी शिक्षा प्राप्त करने में शर्म नहीं करनी चाहिए। जो विद्यार्थी अध्यापक से सवाल करने में हिचकिचाते हैं वे अपना नुकसान खुद कर बैठते हैं। शर्म करने से शिक्षा की प्राप्ति में बाधा उत्पन्न होती है। वहीं दूसरी ओर जो विद्यार्थी अपने अध्यापक से तुरंत सवाल पूछ लेते हैं उन्हें ज्ञान की प्राप्ति अच्छे से होती है। इसलिए ज्ञान प्राप्ति में शर्म नहीं करनी चाहिए। chanakyaniti के अनुसार कभी भी व्यक्ति को भोजन करने में शर्म नहीं करनी चाहिए। कई लोग ऐसे होते हैं जो किसी के घर जाने में और भोजन करने में शर्म करते हैं। ऐसे लोग भूख भूखे भी रह जाते हैं। इंसान को कभी भी अपनी भूख नहीं मारनी चाहिए, इससे स्वास्थ्य पर भार भारी असर पड़ता है। वहीं कई लोग ऐसे होते हैं जो धन से संबंधित अपना पैसा मांगने में शर्म करते हैं। ऐसा व्यक्ति को भी शर्म नहीं करनी चाहिए वो, क्योंकि वो आपका धन है, आपको मांगना ही चाहिए। तो दोस्तों, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। Thank you guys.